Hello friends, how are you? I hope आप सभी ठीक होंगे। I hope आप सभी मेरा व्लॉग्स, जो मेरे व्लॉग्स आते हैं, आप उनको एंजॉय कर रहे होंगे। आज मैं हूँ उस जगह पे जहाँ पर मेरा, मतलब जब हम अगले खेत आते थे, मेरी नानी के ना दो खेत हैं, तो अगले खेत जो है वो तीन से चार किले ज़मीन है यहाँ पर, तो वो नहर के साथ है। तो मैं आज वहाँ पर नहर पे आया हुआ हूँ। मैं सबसे पहले ना आपको नहर तो दिखाऊंगा, लेकिन वहाँ पर जहाँ मैं नहाता था वो नहर दिखाऊंगा और वो जगह दिखाऊंगा जहाँ पर मैंने अपना बचपन बिताया है और जहाँ पर मैंने नरमे की जो गोडी होती है ना, जैसे नरमे को, नरमे नरमे का जब जहाँ पर फील्ड होता है वहाँ पर आ, कुछ खरपतवार टाइप की चीज़ें उग जाती हैं, तो उनको दूर करने के लिए नरमे की गोडी होती थी, तो वो दिखाऊंगा मैं आपको। नहर के पास ना अभी फ़िलहाल एक poultry FARM है जो अभी बंद है। सबसे पहले हम उसको देखते हैं कि वो जो poultry FARM है वो कैसे दिखता है, कैसे मतलब पूरा एक से उन्होंने मतलब एक लंबा सा एक रूम बनाया होता है, जालियाँ लगी होती हैं और कुछ खाने के लिए चीज़ें डाली जाती हैं उस poultry FARM में, जहाँ पर वो जो जो चिकन वगैरह रखे जाते हैं ना, वो दिखाता हूँ पहले। उसके बाद फिर मैं आपको नहर दिखाऊंगा जहाँ पर मेरा बचपन बीता है, जहाँ पर मतलब यहाँ से थोड़ी दूरी, यहाँ से थोड़ी दूरी है जहाँ से हम नरमे की गोडी करते थे। इतनी गर्मी लगती थी, दोपहर का टाइम होता था और वहाँ पर नहर पे नहाने के लिए आते थे, है ना। तो सबसे पहले आप poultry FARM देखते हैं, ठीक है। तो चलिए वीडियो को एंजॉय करते हैं, फिर उसके बाद मिलते हैं वीडियो के एंड में। तो ये है वो नहर, मैं आपको थोड़ा सा व्यू दिखा देता हूँ, लेकिन मैं इसको मैं बाद में दिखाऊंगा आपको, क्योंकि अभी पहली प्रेफरेंस है कि आपको poultry FARM दिखाऊं। ये देखिए, ये दूर तक, राइट, ये वाला जो हिस्सा है ये ईस्ट की तरफ जाता है और ये वाला जो हिस्सा है ये वेस्ट की तरफ जाता है, राइट। ये बेसिकली इसके अंदर जो पानी आता है वो कहाँ से आता है, कहाँ से ओरिजिन होता है, मैं वो वो मैं आपको सारा कुछ बताऊंगा। तो सबसे पहले मैं आपको टर्न करके poultry FARM दिखाता हूँ। अभी हम इस खेत में भी जाएंगे, यहाँ पर नरमे के खे नरमे का लगा हुआ है बा है जो मतलब पूरा किला भरा हुआ है, तो वो दिखाएंगे। अब इसको इसके बिल्कुल सामने ये poultry FARM है, ये देखो वो सामने। तो चलिए अब हम poultry FARM की तरफ चलते हैं, देखते हैं कि poultry FARM में, में क्या कुछ होता है। गांव के ये आउटर आउटस्कर्ट है, ये गांव का आउटस्कर्ट है जहां पर ये मतलब इस तरह से ये अभी डेवलप हुआ है, पहले नहीं था, क्योंकि इससे पहले यहाँ पर सिर्फ खेत ही होते थे और ये अभी डेवलप हुआ है। तो I hope यहाँ से चलते हैं हम।
ये I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगेगी क्योंकि इसमें बहुत सारी आपको नई चीज़ें दिखने को मिलेंगी। ये देखो पास से देखते हैं, poultry farm ऐसे दिखता है। यहाँ पर बहुत सारे चिकन होते थे, तो इसको हम टर्न कर लेते हैं यहाँ से ऐसे। यस, इस तरफ चले जाते हैं। यस, गॉट इट। ये देखिए अभी के लिए ये poultry farm बंद पड़ा है, बट आपको जस्ट दिखाना मेरा मकसद है कि किस तरह से poultry farm होता है। अंदर तो खैर पता नहीं, जा नहीं सकते क्योंकि, हाँ बिल्कुल नहीं जा सकते क्योंकि अभी ये बंद पड़ा है। ये देखिए इस तरह से poultry farm अंदर से दिखता है, मतलब जाली लगी हुई है, वैसे हम जा नहीं सकते यहाँ पर। ये देखो ये चीज़ें कुछ लगी हुई हैं जो इनके लिए जो होता है ना रखने के लिए, जो भी इनके प्रोडक्शन में काम आता है, चिकन प्रोडक्शन में काम आता है। तो इस तरह से अभी poultry farm बंद है कोविड नाइन्टीन की वजह से, क्योंकि कुछ लोगों के अंदर भ्रम भी पैदा हो गया है कि हो सकता है कि कोविड नाइन्टीन चिकन से भी आ सकता है, तो इस तरह से लोगों के अंदर भ्रम भी है। तो इस भ्रम को दूर करने के लिए अभी तो सरकार वैसे काफ़ी यंत्र तंत्र यंत्र तंत्र जो भी है वो कर रही है, लेकिन मुझे लगता नहीं है क्योंकि ऐसा होगा। बट ये है poultry farm. इसके साथ भी एक poultry farm और है, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। वो देखिए, वो जो आपको दूर से दिख रहा है ना, ये भी एक poultry farm है। ये भी एक poultry farm है जो यहाँ पर भी चिकन का प्रोडक्शन होता था, लेकिन वो भी कोविड नाइन्टीन की वजह से बंद है। तो ये देखो बड़े बड़े पेड़ हैं, तो ऑब्वियस है जो हरियाली होनी चाहिए। ये ट्रांसफार्म लगा हुआ है बिजली की आपूर्ति के लिए क्योंकि ज़रूरी है। हेलो फ्रेंड्स, मैं जैसा कि मैंने आपको बोला था कि poultry farm को देखने के लिए हमें परमिशन की ज़रूरत होती है, तो बस जस्ट यहीं से मास्टर जी के खेत में जा रहे थे तो रास्ते में poultry farm ये वाला खुला मिला हमें, तो फिर हमने सोचा कि क्यों ना हम परमिशन ले लेते हैं और आपको poultry farm दिखा लेते हैं। देख, देखिए पीछे से, तो हमने परमिशन ली और उसके बाद फिर मैं आपके लिए अब ये वीडियो बना रहा हूँ poultry farm की। अब देखिए मैं आपको प्रॉपर दिखाऊंगा कि किस तरह से फीड और लाइट और किस तरह से जो चिकन का प्रोडक्शन होता है, कैसे गांवों में फलता फूलता है। बट ये बात अलग है कि कोविड नाइन्टीन की वजह से ये बिज़नेस थोड़ा सा ठप पड़ा है, but don't don't need to worry क्योंकि ये uh, सब कुछ परमानेंट नहीं होता है, ये धीरे धीरे बढ़ेगा, राइट। तो चलिए अब हम आ, मैं अब अब हम आगे देखते हैं कि poultry farm एग्जैक्टली अंदर से कैसा होता है, राइट। तो चलिए let's start the next video. तो देखिए ये है poultry farm का अंदर का नज़ारा। वैसे तो अभी कोविड की वजह से बंद है, लेकिन यहाँ पर उन्होंने कुछ सामान रखा हुआ है, ठीक है। तो ये मिर्च, ये अभी मैं मिर्च के बाग में आपको लेके जाऊंगा। तो मिर्च का यहाँ पे छोटा सा एक मतलब खेत है, वहाँ पर मैं आपको मिर्च दिखाता हूँ कैसे मिर्च का प्रोडक्शन होता है। तो ये है poultry farm, देखो किस तरह से दूर तक, मतलब काफ़ी बड़ा है आगे तक। ये ऊपर का शेड है, देखो ये वाला शेड होता है, ये लकड़ी का शेड है, और बिल्कुल मतलब ये बड़ा नहीं है क्योंकि इनमें रहने तो चिकन का प्रोडक्शन होता है, ठीक है ना। बड़ा बड़ा शेड दूसरा नहीं है ये, ये वाला यहाँ देखो, ये वाला जो है ये पिलर है, ठीक है। इन पिलर के ऊपर ये जो है एक प्रॉपर तरीके से टिकता है, राइट। और ये है, ये है पैडी का हस्क, इससे जो निकलता है चावल, उसका जो बचा हुआ भूसा है वो I think काम में आता है, राइट। और ये जो है ये मुझे नहीं पता कि किस लिए काम आता है, I don't know what is this. ये लाइटिंग के लिए होता है आई थिंक। देख लेते हैं इसको भी, इसको भी देख ले, टूटा हुआ है थोड़ा सा, कोई बात नहीं। यस, नहीं कुछ और ही है, ये तो मुझे आइडिया नहीं है, पता नहीं क्या है, बट ये काम में आता है। ये देखो, ये दूर तक मतलब काफ़ी है, काफ़ी आगे तक है ये सारा सिस्टम। और ये है, ये है आलू, ये आलू रखा हुआ है, ये आलू का आई थिंक बीज है जो आगे तक है, रखा हुआ है काफ़ी दूर तक, ठीक है। तो इस तरह से ये poultry फार्म का प्रोडक्शन होता है, राइट। तो जिस नहर की मैं बात कर रहा था वो नहर अब मैं आपको दिखाता हूँ कहाँ से निकलती है, और जो जिस गांव में मैं रह रहा हूँ, जहाँ पर मैं नहाया हूँ, वहाँ का मैं व्यू दिखाता हूँ आपको कि कहाँ से वो नहर निकलती है। और मतलब I think तीन या चार किलोमीटर का जो एरिया, मतलब जो डिस्टेंस है वो कवर करके उस गांव में वो नहर पहुंचती है। लेकिन बेसिकली मैं इस नहर के बारे में मैं आपको बताता हूँ, पूरा प्रॉपर बताऊंगा आपको। मैं सबसे पहले आपको नहर दिखाता हूँ, देखते हैं। तो ये वो छोटी सी नहर है, सुआ है, इसको बेसिकली सुआ बोलते हैं। तो यहाँ से वो दूर तक जाती है, वहाँ से ना इधर से वो टर्न कर जाती है, वहाँ पर जाती है। अ, मैं थोड़ा सा इसको क्लियर कर देता हूँ, थोड़ा सा पीछे होकर दिखाता हूँ आपको। यस, तो ये नहर जो है यहाँ से ऐसे जाती है घूम के, तो वो बेसिकली इस तरफ एक बना हुआ है, एक बैरेज बना हुआ है, छोटा सा, छोटा सा बैरेज तो नहीं है, नहर से एक छोटा सा सुआ निकलता है, तो वहाँ से वो नहर आती है ऐसे करके ऐसे करके, ये सीधी गांव में जाती है। इस नहर में हम नहाए हैं, ये वो जगह नहीं है जहाँ पर मैं नहाया हूँ, लेकिन वो जगह पीछे रह गई है, वो मैं अभी आपको दिखाऊंगा। बस अभी मैं आपको ये दिखा रहा हूँ कि ये नहर कहाँ से निकलती है। तो ये जो नहर है ना यहाँ पर, ये बेसिकली जाती है करनाल वाली साइड में, कुरुक्षेत्र और करनाल में डल्ले माजरा एक जगह है जहाँ से सतलुज यमुना लिंक नहर पुरानी है जो वहाँ पर, वहाँ से वो निकलती है, वही वो जगह है। ये बेसिकली सतलुज का पानी है।
जो जो बेसिकली गोविंद सागर लेक जो है वहाँ से वो पानी आता है। तो ये तो छोटा सी नहर है ना, आगे चल के वो जो नहर है ना वहाँ से वो बैक जाती है करनाल डिस्ट्रिक्ट में। बड़े हेड बने हुए हैं। मैं आपको जगह का नाम बताता हूँ, निगदू एक जगह है जहाँ पर निगदू से पाँच से सात किलोमीटर दूर आगे वो जगह बनी है जहाँ से वो हेड निकलता है, तो वहाँ से ये पानी आता है। और वो पानी जो निगदू हेड पे है वो आगे आ, उस तरफ जाता है जहाँ पर आ, जो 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 बेसिकली रोपड़ से होते हुए ये पानी यहाँ पर आता है। तो I think इतनी इन्फॉर्मेशन काफ़ी है आप लोगों के लिए, क्योंकि आप लोगों ने तो खैर वीडियो में ही इंजॉय करना है। तो ये अभी देखो नहर थोड़ी सी गंदी है क्योंकि इसका अभी सफाई होने वाली है, तो नरेगा वाले इन नरेगा वालों के पास इनका प्रोजेक्ट आता है पूरा इसको साफ़ करने का, तो ये वहाँ तक आगे तक है, ठीक है। तो मैं आपको आगे भी दिखाता हूँ। अभी हम poultry फार्म से आ चुके हैं, क्योंकि poultry फार्म में जो सेकंड जो पार्ट आपने देखा वो हमने पूरी परमिशन लेके हमने मैंने आपको poultry फार्म दिखाया। तो चलिए अब हम आगे वो जगह दिखाता हूँ मैं जहाँ पर मैं नहाता था। इसी नहर के साथ मेरे मासड़ जी का खेत है, ये वाला, ये सारा। चलो इससे तो कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है, बट दिखा दिया मैंने क्योंकि नहर के पास ही था। मैं ये देखना चाहता था क्योंकि मास्टर जी को मैंने बड़ी बार रिक्वेस्ट की थी कि चलिए आप दिखा के लाइए, फिर उनके पास टाइम के शॉर्टेज की वजह से मैंने नहीं दिखाया। तो इसी के सामने एक छोटा सा गांव लगता है, यहाँ से एक किलोमीटर दूर है, और उस गांव का नाम है खुरड़ा। <laughs> नाम बड़े अजीब से होते हैं। ये देखिए ये गांव है, काफ़ी बड़ा गांव है। यहाँ से एक रोड जाता है जो कि असंध जो टाउन है, सिटी है, छोटी सिटी है, उसको कनेक्ट करता है। तो बेसिकली हमारे गांव से ही, जिस गांव में मैं रहता हूँ वहाँ से उस गांव से निकलता है, ठीक है। तो ये देखो, ये ना कुछ, ये जो आप फसल देख रहे हो इसकी ना बलियाँ निकल चुकी हैं। पैडी का जो सीज़न है वो अब शुरुआत हो गई है, तो हार्डली इसको एक महीना और लगेगा इसको रेडी होने में। मतलब जब ये रेडी हो जाएगी तो सबसे पहले इसी फसल की कटाई होगी। दूर मैं आपको एक एक खेत और दिखाता हूँ जो बिल्कुल येलो दिख रहा है। हाँ ये देखो, ये वाला, ये दिख रहा है ना आपको येलो येलो, ये अभी बस हार्डली दस से पंद्रह दिन और लगेंगे इसको रेडी होने में। तो मतलब ये भी रेडी है आ, मतलब जाने के लिए। तो देखिए कितने अच्छे अच्छे नज़ारे हैं खेतों में, कोई नहीं है, कोई मतलब शहर का सैर सपाटा नहीं है, कितनी शांति है। सिर्फ और सिर्फ आपको खेतों में पक्षियों की आवाज़ सुनाई देगी और कोई शोर शराबा नहीं है। आप चाहें तो यहाँ पर रात बिता सकते हैं, दिन बिता सकते हैं, पिकनिक मना सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो सोचिए यार, ऐसी लाइफ अगर आपको मिलती हो तो आप क्यों ना लें। अभी ये मेरा कैमरा थोड़ा हिल रहा है बट कोई बात नहीं। तो ऐसी लाइफ अगर आपको मिलती हो तो क्यों ना लें। तो चलिए अब मैं आपको आगे वो जगह दिखाता हूँ जहाँ पर मैं बहुत नहाया हूँ। चलिए।
तो गाइस जैसे मैंने आपको बताया था कि जहाँ पर मैं नहाता था वो मैं जगह बताता हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ, ये जो पेड़ देख रहे हैं ना, ये वाला, इस पेड़ के पास ही जो नानी का हमारा खेत है और इसके पास ही मतलब ये तो अभी उन्होंने ठेके पे लीज़ पे दिया हुआ है। तो यहाँ पर जो जब आज से पंद्रह से बीस साल पहले जब मैं यहाँ पर आता था तो यहाँ पर खेत की गोडी होती थी। तो वो गोडी करने के लिए हम यहाँ पर आते थे और वहाँ से नहाने के लिए हम यहाँ पर ऐसे आते थे। और ये वो जगह है। अब तो खैर यहाँ पर वो नहाने के लिए जगह नहीं है क्योंकि पहले लोग यहाँ पर काम बहुत ज़्यादा करते थे। मैक्सिमम लोग जो आते थे वो यहाँ पर काम करके इस नहर में नहाने के लिए आते थे। बट ये वही जगह, एग्जैक्टली ये वही जगह है जहाँ पर मैं नहाता था। तो अब तो खैर यहाँ पर बहुत ज़्यादा मतलब नहरें साफ़ नहीं हैं, गंदगी है, क्योंकि यहाँ पर ना ये वाला प्लेस वहाँ से लेके वहाँ से लेके यहाँ तक ये सारा साफ़ होता था। तो अब नहीं है क्योंकि अब तो टाइम चेंज हो गया है, लोग भी चेंज हो गए हैं, लोग अब ज़्यादातर कम काम करते हैं, पहले बड़े पूरे शौक़ के साथ काम करते थे। तो ये सब पहले ऑलरेडी होता था, राइट। तो यही वो जगह है जहाँ पर मैं नहाता था, बचपन मेरा यहीं पे बीता है और बहुत ही मतलब सिंप्लिसिटी वाली लाइफ थी। तो चारों तरफ आप देखोगे फिर से वही पैडी का ही फील्ड आपको नज़र आएगा। तो ये जो पैडी का जो फील्ड है ना, ये तो आपको पता ही है, almost after one month it will be cut, right. तो ये देखो, ये है bull cart, this this one is bull cart. इसको uh, पंजाबी में बुग्गी बोलते हैं, बुग्गी, ओके। तो यहाँ पर दो बुल कार्ट हैं, uh, एक का आई थिंक ये, ये देखिए, ये पास में ही है। इनके ऊपर पट्ठे लाद के जो भी ग्रीन्स होते हैं इनको लेके घर पे जाते हैं, जो भी चारा होता है वो आ, मतलब पशुओं को चराने के काम आता है, राइट। हाँ, एक बुल वो रहा, वो रहा, जिससे मतलब इनको ये अटैच किया जाता है। ये देखो, यहाँ पर बुल को अटैच किया जाता है और यहाँ पर वो जो ग्रीन्स होते हैं लाद दिए जाते हैं और यहाँ पर थोड़ी सी जगह बनाई जाती है बैठने के लिए, फिर इसको आगे मूव करते हैं, राइट। तो ये है मतलब वो जगह जहाँ पर मैं नहाता था। तो आई होप आपको ये अच्छा लगा होगा। तो चलिए गाइज़, अब मैं इस व्लॉग का एंड करता हूँ। आई होप ये ये जो व्लॉग है काफ़ी बड़ा बन गया है, बनाते बनाते चीज़ें तो बहुत है दिखाने वाली, बट कोई बात नहीं, जब तक मैं हूँ काफ़ी चीज़ें मैं आपको दिखाऊंगा। शाम भी हो गई है क्योंकि सूरज अभी ढलने वाला है, तो ज़्यादातर लोग शाम के टाइम पे अपने घर पे चले जाते हैं क्योंकि ज़्यादा काम इतना होता नहीं है। और इन्हीं शब्दों के साथ अब हम इस व्लॉग का एंड करते हैं और आई होप आपको ये व्लॉग अच्छा लगा। और चलिए फिर अब हम नेक्स्ट व्लॉग में कल मिलते हैं नए टॉपिक के साथ, नई जगह के साथ, जहां मैं आपको दिखाऊंगा कुछ और नया एक्साइटमेंट वाली चीज़ें। तो अब हम इस व्लॉग का एंड करते हैं। Thank you very much, stay happy, stay safe. जय हिंद, जय भारत। Stay tuned.